Hi friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम बनाएंगे Red Sauce Pasta स्पाइसी वाला, जो यम्मी बनेगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी। चलिए स्टार्ट करते हैं। कुकिंग पॉट में ऐड करेंगे ढाई कप pasta और इसके साथ ही ऐड करेंगे दो टेबलस्पून ऑयल और थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने हिसाब से डालें। चार कप पानी डाल के इसको ढक के रख देंगे। थोड़ा सा मिलाएंगे इसको और कवर करके पकाएंगे दस मिनट के लिए। बीच में इसे एक बार चेक करेंगे और इसमें से थोड़ा सा पानी निकाल के साइड में रख लेंगे, हाफ कप जितना। Pasta रेडी है, चलिए सॉस बनाते हैं। कढ़ाई में मैंने ले लिया था छः टेबलस्पून ऑयल और दो टेबलस्पून बटर और एक मीडियम साइज़ की प्याज और दो हरी मिर्च कटी हुई और उसके साथ ही डाला था एक टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट और इसको थोड़ा सा भूनेंगे एक मिनट तक। इसके साथ ही ऐड करेंगे एक कप जितना टमाटो पेस्ट। टमाटो पेस्ट नहीं है तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर ग्राइंड करके डाल लें। इसको अच्छे से पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए और फिर मसाले ऐड करेंगे इसके अंदर काली मिर्च, ऑरिगेनो, कुटी हुई लाल मिर्च और लाल मिर्च पाउडर और इसको अच्छे से पकाएंगे, मसालों को अच्छे से भूनेंगे। और इसमें जो बचा हुआ था स्टॉक हमारा, पानी जो बचा के रखा था, हम वो डालेंगे अब और मसालों को अच्छे से थोड़ा सा भूनेंगे जब तक कि बटर और तेल ऊज़ आउट ना हो जाए। अब ऐड करेंगे चिकन स्टॉक दो क्यूब्स। आप वेजिटेबल स्टॉक भी इस्तेमाल कर सकते हो इसके अंदर। थोड़ा सा पका लेंगे इसको, स्लरी बना लेंगे। दो टीस्पून मैदा और थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिला लेंगे अच्छे से और फिर इसे ऐड करेंगे और साथ ही ऐड करेंगे डेढ़ कप जितना दूध और अच्छे से मिलाएंगे इसको। दो टीस्पून बटर ऐड करेंगे, इससे सॉस शाइनी बनेगा। और थोड़ा सा पानी डाल के एडजस्ट करेंगे वन थर्ड कप जितना। और सॉस चेक कर लें, ज़्यादा थिक है तो और थोड़ा पानी डाल लें। अब ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम सौ ग्राम और इसको दो मिनट के लिए पकाएंगे और इसमें ऐड करेंगे पका हुआ हमारा pasta.
pasta मिलाने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए दम पे छोड़ देंगे। अभी आप चेक कर लें नमक वगैरह के लिए और दो टीस्पून केचप ऐड करके इसे दम पे लगा देंगे। pasta हमारा रेडी है। चलिए डिश आउट करते हैं। इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए, ये बहुत ही यमी और टेस्टी बनता है। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe कर दीजिए। अगर कर दिया है तो जी thank you. और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Do come back to my channel. Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़। See you next time.